हेलो फ्रेंट्स विडियो में देखें यह बेस बनाने वाले हैं पोहुत ही कुपसूरत सा मैंने यह फ्लार वाला बेस आपको बनाना बताया है इसे जो डेकोरेट करूंगे उसका लिंक में आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ते दूंगी आप चेक कर लि आल पर क्लिक कर लिजे जिसे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टागाम पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे बहां पर फॉलो करिए मेरा इंस्टागाम है अम्रितीपैसमिला 50 यह फरी लिंक आपको डिस करूंगी कि थोड़ा आपको इसे लेस वगरे से ही डेकोडेट करके दिखाऊं जिसे आपके लिए इजी हो आप इसे आसानी से डेकोडेट कर पाएं यह देखें कुछ इस तरह का लुक आएगा यह देखें अभी मैंने सिंहासन पर काना जी को बिठाया नहीं है फिर भी य के लिए जूरत लग रही है आप देखें तो आप भी इसे आसानी से बनाएएं और पहनाईए च्छे नमर के काना को मैंने आपको पहना के दिखाया हुआ है बट सेम जो है वो आप पांच नंबर को भी पहना सकते हैं क्योंकि काफी साले लोग आपने पांच नंबर के काना को भी थोड़े से बड़े गेर की पुषाक पहनाते हैं और इसकी ये कटिंग की वज़े से ये थोड़ा सा छोटी लग रही है आप देख सकते हैं तो ये सेम ड्रिस आप चार नबर को भी पहना सकते हैं ये जो बेस है चार पांथ छे तीनों साइज को आ जाएगा वैसे मैं आपको एकदम डीटेल में समझाया ही है कि कैसे आप किसी भी साइज में बना सकते हैं तो पूरी वीडियो देखे चलिए स्टार्ट कर लेती हूं और देख लेते हैं कैसे बनाया मैंने इसे ये दिखे सबसे पहले मैंने ये बुकरम का पीस लिया हूँ ये दिखे हमारे ये देखे एक ग्यारा इंच रखा है दोनों साइज से हमारी इसकी लंबाई और चोड़ाई जो है वो एक ग्यारा इंच है मैं आपको सभी साइज के लिए बता देटी हूँ देखें ये जीरो एक दो तीर चार पांट छे साथ आट नो दस दस नमबर तक का हम देख लेते ह तो छे नमबर के लिए मैंने यहां 11 इंच रखा है पांच नमबर के लिए आपको 10 रख लेना है चार नमबर के लिए 9 इंच लंबाई चोड़ाई तीन नमबर के लिए 8 इंच दो नमबर के लिए 7 इंच एक नमबर के लिए 6 इंच और 0 नमबर के लिए आपको रख लेना है पांच इंच और अगर आप डबल जीरो साइज का बनाना चाहते हैं तो आप चार इंच लंबाई चोड़ाई का बुक्रम ले लिजे और साथ नंबर के लिए मैं आगर आपको बताओं तो बारे इंच हो जाएगा आठ के लिए 13, 9 के लिए 14 इंच और 10 नंबर के लिए 15 इंच लंबाई चोड़ाई हमारी हो जाएगी देख लिए आपको यही मेजर्मेंट रख नहीं है सभी साइज का मैंने आपको बताया है अब किसी भी साइज में आपको बनाना हो आप उत्ती लंबाई चोड़ाई का बुक्रम का पीस कट कर लिजे फिर हम इसे देखिए इस तरह से मोड़ेंगे यह मैंने यहाँ पे इसे एक बार मोड़ा नाखुल लगा लेते हैं इस पे यह इस तरह से नाखुल लगा दिया फिर हम इसे दुबारा से मोड़ेंगे जी देखें यह में से एक और पार मोड़ा ये कि सब भी पीस को आपको इसी तरह से मोड़ ना है किसी भी संधुपी बनाईगे यह 2 बार हो गया फिर हम इसे एक और पार मोड़ेंगे ड्रोटल तीन बार हमें इसे मोड़ना है ये देखें, तीन बार मोड़ने के बाद कुछ इस तरह का आपको सेप मिल जाएगा, ये ऐसा सा ये देखें, हमने यहाँ पे इसे इतना मोड लिया है अगर हम आसान लेगमेज में समझें तो देखें ये सबसे लंबा वाला हिस्सा है ये देखें, यहाँ पे है इधर से ये तीन फोल्ड आएगा आपका देखें एक, दो, तीन और इधर से पूरा फोल्डेड है और उपर से कई सारी लेर्स आ जाएंगी तो वो हमें उपर की साइड रखनी है आप इसका ये जो हिस्सा दिख रहा है इसी में हमें सरकल बनाना है तो यहाँ पे सरकल बनाने के लिए आप किसी भी चीज की हल्प ले सकते हैं जैसे कि देखें, मेरा ये जो बॉक्स है, ये एकदम इतना ही बड़ा है ये देखें, इसी तरह से आप भी कोई भी चीज यहाँ पे रखिए जो देखें, यहाँ से एकदम टच करें यहाँ से भी टच करें और यहाँ से भी टच करें बस इसे रखके मैं मार्क कर लूँगी एकदम आसान तरीक आपको बता रही हूँ आप किसी भी साइज में बनाएए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यह देखें, पूरा प्रॉपर आपका एक सर्कल बन जाना चाहिए यह इस तरह से यह देखें, यह पूरा मेरा प्रॉपर सर्कल बना है और यह सर्कल यहाँ से भी टच कर रहा है यहाँ से भी टच कर रहा है और उपर से भी टच कर रहा है, आपको भी इसी तरह से बनाना है, अब हम यहाँ पे इसकी कटिंग करेंगे, तो इस तरह से करनी है कटिंग, यह देखें, अगर आप बिगनर भी हैं, तो भी आपको यह ड्रेस बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इतना इजी तरीका मै कि बुक्रम कट करने से हमारी केच्ञ के जुधा आर वो, बहुत जल्दी खराब हो जाती है, ये देखें, ये हमारी कटिंग हो गई, बस इसी तरह हमें, कट करना है, इसे खोलने से पहले, यहाँ पे हम कमर भी कट कर लेते हैं, तो कमर के लिए, मैं यहाँ पे, मैं सर कर के कटिंग अब यहां पे कमर की कटिंग में आपको सभी साइज के लिए बताऊए तो इंच टेप पे आप देखिए यह हमारा 1 इंच है तो यहां पे जो एक एंच half inch जो है हमारा इसके पहले वाला यी जो point है double zero और zero सा ऐसके लिए आप इतना cut cut कर लिजिए, एक और दो नमबर के लिए half inch cut कर लिजिए उसके बात 3 और 4 नमबर के लिए आप उसके अगला वाला जो point है वो cut कर लिजिए और 5 नमबर के लिए 10-25 इंच कट करें चटा पॉइंट और 6 नमबर के लिए देखिए जो छटा पॉइंट और साथ हो पॉइंट है इसके बीच में हमें कट करना है बहुत मेजर चेंज होता है क्योंकि काना जी का जो साइज है वो अचानक से ही बहुत बड़ा और छोटा होता है एंच देप को रखऊंगी और 7-5 इंच से हलका सा बड़ा कट करूंगी ये इस तरह से यहां तक का मार्क बता लिए और 7 नमबर के लिए आप यहां कट कर लिए आठ नमबर के लिए चनक के लिए इस तरह सरा के पॉइंट बढ़ाते चले जा सकते हैं यहां पर देखें मैं इसे कट कर लेती हूं तो हमारा नीचे वाला भी सरकल जो है वो कट हो जाएगा यह इस तरह से यह हमारी कटिंग जो है वो हो गई यह देखें एकदम प्रॉपर गोल थी आ जाएगी आपके कमर अब हम क्या करेंगे इसे अस्तर के फैबरी के उपर प्रस करके चिपका दिया और इक और इस्तर का पीस कट कर लिया है half-off इंच एक्स्ट्र रखते हुए हमें क्या करना हे एक पिन ले के यहां पे इस तरह से लगा करना यह यह ज़रूरी है यहां अपन लगा लगा लिजी उसके बाद आब इसससे कट करने हम इसे ऊल्टा रखना इधर से रखना है, क्योंकि दोनों साइड इसकी कवर करनी है हमें, मैंने उधर से ही रखके कट किया था, तो बस इधर से रखिए और पिन लगा लिजे, यह इस तरह से करके पिन लग गई, अब हम यहाँ पे इसे कट कर लेंगे, यह इस तरह से, यह देखें, इसकी कुनाई पे हमें ऐसे कट लगा लेना है, अगर आप बिगनर भी हैं, तो भी आपको यह ड्रस बनाने में कोई प्रब्लम नहीं होगी, बहुत आसानी से आप बना लेंगे, इतना डीटेल में मैं आपको इसे समझा रही हूँ, यह देखें, आसानी से बनाएं यह सभी जाइजर में, अब हमें क्या करना है, इसे देखें इस तरह से पलटके और सिल लेना है, पूरा ऐसे, पूरा ब्राउंड पे हम सिलाई लगा लेंगे, चले सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है, यह दिखें, अब हम यह पिन निकालेंगे, यहाँ पे देखेंगे एकदम स्ट्रेट आपको मार्क दिख रहा है, हम क्या करेंगे, इस मार्क के इधर से सिलाई लगाएंगे, पूरे राउंड पे लगाएंगे, और यहाँ से उतर जाएंगे, आप कहीं से भी स्टाट कर सकत यहां से भी यहां से भी यहां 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 यह जो इज़ो इसका V फ säp से कहों से सर्ट कर सकते हैं अपने वाली सिलाई छलिए सिल सी मुँआ फिर आगे बताऊंगी क्या करना है यह देखे हैं हमने यहां पे से सिल दिया अब HC siahif abit ko apparent कर लेंगे यहां पर यहां πर जो हमारे एक्स्ट्रा अस्तर दिख रही है उसे कट करके हटा देना है किसी भी सायल में बना, आपको same यहीं चीज करनी है जहां पर मैंने आपको एकदम क्लियर बताया हुआ है तो परसान होने की कोई जरुवत नहीं है आसानी से बन जाएगा अब देखें यह हमारा हो गया है अब हमने यहां पर यह नेट का फैबरिक लिया है लंबाई 45 इंच रखी है चोड़ाई देखें हमें कैसे मेजर करनी है यहां से ल आपको इसी वीडियो के डिस्रिप्शन वाक्स में लिंक दे दे रही हूं वहां पर मैंने डबल जीरो साय से लेके 10 नमबर तक लड़ु को पाल का बेस बनाना बताया है वहां पर मैंने आपको यह पत्ती बताई है कि किस किस सायज में आपको कितनी कितनी लेनी है सभी अब इससे प्लेट बनानी है, यहाँ पे इस तरह से हम प्लेट बनाएंगे, इस प्लेट पे हमें ध्यान देना है कि हमें बारीक प्लेट बनानी है, नॉर्मल हम थोड़ी सी मोटी चौड़ी प्लेट बनाते हैं, बट यहाँ पे हम पतली-पतली सी प्लेट बनाएंगे, देख से यहाँ पे प्लेट बनाएंगे किसी भी चीछी की आप help लीजे और उसकी help से इसे एकदम सुई के pass कर दीजे यह देखिए इस तरह से plate बनाईए और यहाँ पे अंदर कर दीजे इस तरह से plate बनाईए और अंदर कर दिया यह देखिए कितना easy है अगर आप bigmer तो भी कोई प्राब्लेम नहीं होने वाली है, आसानी से बना लेंगे, इस तरह से हम यहाँ पे थोड़ी और प्लेट भळ लेटे हैं, यह एसे करके, यह मने प्लेट बना दी करें, अब हम यहाँ पे इतनी दूर पे सिलाही लगा लेंगे, तो देखें, यह सुलाही लेगा, लास्ट प्लेट इस्टी शोते ही सुई हमारी अंदर जाएगी, हम पीछे से उठाके अगर इसे खीचेंगे तो देखे निकलता नहीं है, तो हमें इजी हो जाता है आगे की प्लेट बनाना, फिर देखें इस तर से करके अपनी प्लेट को बनाएंगे, ऐसे करके हमें अपनी पूरी प्लेट बनानी है, यह देखें, मैं आपको पूरा बना के दिखाती हूँ, यह 45 इंच लंबाई का जो फाब्रिक है, थोड़ा सा जल्यली से बना देती हूँ, जिसे वीडियो हमारी बहुत ज्यादा लंबी ना हो, मैं कोई भी चीज समझाती है, सिखाती हूँ आप कोई दिक्कत नहीं है, मैं इसे इस तरह से सेट कर दूँगी, बस यह लगबग 1-5 इंच में इकटी हो गया हमारी पूरी प्लेट, अब यहां पर हम दूसरा पीस भी लगाते हैं, आपको बताती हूँ कि कैसे लगाना है, यह देखें, इस तरह से लेंगे दूसरा पीस, यह यहां पर मोल लेंगे, और मोलने के बाद ऐसे करके प्लेट बना लेनी है, आप देखें, बहुत इजी है, तीन-चार प्लेट मैंने बनाई, बस यहां पर हमें लग देना है, ऐसे पीछे से उठाएंगे, किसी भी चीच की हल्प लीजे, और उसकी हल्प से इसके अंदर चली बनाती हूं, फिर आगे बताऊं कि क्या करना है, यह देखें, हमने हाँ पर अपनी फ्रिल बना ली है, अगर मैं आपको इसकी कमर दिखाऊं कि कितने इंच हो गई है, तो मेजर कर लेते हैं, कि हमारी यह कितने इंच की है, यह देखें, टोटल चार पीस मैंने लगा द से रखके, और यह पूरी, यह देखें, यहां इसकी कमर पे सिल लेना है, तो इसकी कमर थोड़ी सी बड़ी है, अगर साड़े छे इंच रहती, तो हमारी अच्छे से चल जाती, तो बड़ी है, तो कोई बात नहीं है, यहां पे एकदम पतला सा देखें, फैब्रिक है, एक् कि यह खुला वाला हिस्सा है, यहीं पे हमें सिलना है इसे, चले सिलती हूँ, सिलते हूँ, यहां तक आती हूँ, सभी साइज में आप कोई सी तरह से सिलना है, फिर आगे बताऊंगे कि क्या करना है, अब आप ध्यान से देखिए हमें क्या करना है हमने इसे सिल दिया है पूरा हमें यह जो हमारा यह राउंड है इसी पे अपने नेट के फैब्रिक को सेट करके सिलना है तो बहुत इजी है कोई प्रब्लम ने दिखें उपर सी हमारी फ्रिल जो है बनते हुए आ रही है बस इस इसको हम इस तरह से देखिए ऐसे सेट करेंगे यह इस तरह से बहुत आसान है कोई प्रब्लम नहीं होगी आपको बहुत आसानी से आप बना लेंगे यह देखिए मैं आपके सामने ही कर रही हूं यह ऐसे करके यह देखिए मैंने सारी फ्रिल जो है वह बना ली है इसे हलका अलकासा spread कर लूंगे फैला दूंगे पूरा ये इस तरह से देखे पूरी फिल बन गई है और हमारा ये circle नीचे वाला देखे आपको अच्छे से देख रहा होगा तो बस ये दिख रहा ही है हमें हमें सिलाई लगानी है इसी पे तो देखें कैसे सिलाई लगाएंगे यहां प आपको set करते चले जाना है, देखिए उपर से जो प्लेट बनते हुए आ रही है, वही बस हमें यहाँ पे इस तरह से set करनी है, ऐसे करके, और पूरे राउंड पे हम इस पे सिलाई लगा लेंगे, यह देखिए इस तरह से, यह मैंने इसे भी set कर लिया, हम हलका सा spread कर लेंगे और फिर से हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे, चले लगा लेती हूँ, ऐसे ही करके मैं पूरे पे लगाऊंगी, फिर आगे बताती हूँ क्या करना आपको यह देखिए, मैंने आप इसे सिल दिया है, अगर आपको फ्रॉंट साइट से सिलने के बाद लगेगी कहीं पे भी आपका छूड दिया है तो आप इसे उल्टा करिए, और उल्टा करने के बाद यहां से पूरे पे एक बारा से सिलाई लगा लेजे, उसके बाद इसकी मेरा कहीं भी चूटा नहीं है तो मैं इसे टार्यट कर दूँगे और कटिंग हम हमेसे उल्टी साइट से ही करेंगे, पहला यहीं से करेंगे, यहांससे इस तरह से जो भी हमारी एक्स्ट्रा नेट है, वो कट कर देंगे, इस बेदे को बनाने के लिए मेन यहां उनी रोल है नेट आपको यही होनी चाहिए यह जो नेट है इसकी अगर मैं आपको पहचान बताऊं तो यह थोड़ी सी हार्ड है और इसमें साइन है काफी अच्छी साइनिंग नेट हम इसे बोलते हैं और अगर आपको आपके लोकल मारकेट में नहीं मिल ले हैं यह देखें यह इस तरह से करके मैं कट करूँगी चले कर लेती हूँ पूरा फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है यह देखें यह हमारा इतना काम हो गया है अब हम इसे उल्टा करेंगे और उल्टी साइट से मैंने यह देखे और यह पट्टी कट की है हम इसे ऐसे मोडेंगे और यहां से भी मोडेंगे और यह पट्टी कैसे कट करना है एक वीडियो में मैंने बिनाई है जिसमें मैंने सिर्फ आपको नेफा बनाना बताया है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के इसे एम रखेंज कर लिया है। अभने हं फ्रन के लाने के बाद, मैं लुद्ट जाल एकक्षर को खाए हैं। मोडने के बाद हम इसे उपर से मोडेंगे और मैंने यहां पर यह रड़ी में डोरी लिए है इसे हम रखके और पलट के सिल देंगे यहां पर सिलाई लगाते वक तब ध्यान दिजेगा कि डोरी के उपर से सिलाई नहीं लगानी है और नेफे पर अपने सिलाई को अच्छे से लॉक करिएगा चलिए सिल देती हूँ फिर आगे आपको बताओंगी कि क्या करना है यह हमारा हो गया है अब यहां पर हमने चोली के लिए फैब्रिक लिया है एक 11 इंचिस की लंबाई है पांच इंचो ड़ाई है सबसे पहले हम लंबाई देख लेते हैं सबी सायच के लिए कि कितने आपको रखनी है तो देखिए 6 नंबर के लिए हमने 11 इंच रखिए जितना हमने लंबाई चोड़ाई का अपना बुकरम का पीस लिया था उतनी ही लंबी हमें लंबाई चाहिए तो सबी साइच का आपको वही रख लेना है 00 साइच के लिए 4 नंबर, 00 साइच के लिए 5 नंबर, 1 नंबर के लिए 6 इंच आईए देखे, डबल जीरो साइज के लिए 4 इंच, जीरो साइज के लिए 5 इंच, एक नमबर के लिए 6 इंच, दो नमबर के लिए 7 इंच, तीन नमबर के लिए 8 इंच, 4 नमबर के लिए 9 इंच, 5 नमबर के लिए 10 इंच, 6 नमबर के लिए 11 इंच, 7 नमबर के लिए 12 इंच, 8 नमबर के लिए 13 इंच, 9 नमबर के लिए 14 इंच, और 10 नमबर के लिए 15 इंच, अब हम चोड़ाई देख लिते हैं, तो जो हमें 6 नमबर के लिए हमने यहाँ देखे 5 इंच चोड़ाई रखी है हमें 7 और 8 नमबर के लिए भी 5-5 इंच फी चोड़ाई रखनी है 9 और 10 नमबर के लिए हम 6-6 इंच चोड़ाई रख लेंगे और 5 और 4 नमबर के लिए हम 4-5 चार इंच चोड़ाई रखेंगे तीन और दो नमबर के लिए हम 4-4 इंच रखेंगे एक नमबर और जीरो साइज के लिए हम 3-3 इंच रखेंगे और डबल जीरो साइज के लिए हम 2 इंच वड़ाई रखेंगे और कैसे सिलना है सेम इसी तरह से आपको सभी साइज में सिलना है तो यहाँ पर इस तरह से हम मोडेंगे, मोडने के बाद एक बार और मोडेंगे, और इसे यहाँ पर इस तरह से से मोड के सिलाई लगा दिएगे, तो दिखेए इस पतला हो जाएगा, सिर्फ हमने ओजमें नेट के फैबरिक से बनानी हैं, छोली इस लिए हम चोड़ा फैब्रिक लेते हैं, चलिए सिल देती हूँ अब देखिए यहाँ पर सिलने के बाद मैंने यह गोटा पट्टी वाले लेस ली है वो मैं इसके उपर लगाऊंगी, तो यह बिल्कुल आप्सिनल है, आप चाहें तो लगाएं और चाहें तो स्किप कर सकते हैं, चलिए मैं लगा लेती हूँ, लगाने के बाद हम इसे 20 से आधा-धा कट कर देंगे यह देखिए मैंने यहाँ पर इसे दो भाग में कट कर दिया है, अब हमारा साड़े 5-5 चिंच हो गया है अब हम इस पर यहाँ पर थोड़ी दूरे से तीच्छी सिलाई लगाएंगे, और से खोल कि ऊपर से भी हम अपनी गोटा-पट्टी वाली लेस ही लगा लेंगे डोरी के लिए, तो चलिए सिल्के लगा लेती हूँ, हमारी चोली फिर कम्प्लीट हो जाएगी यह देखिए हाँ पर हमारी जो चोली है वो भी कम्प्लीट हो गई, हमारा में जो है वो बेस वो भी कम्प्लीट हो गया, इसी तरह आप सभी साइच के लिए से बना सकते हैं, तो इसे पहना के मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया, आई हो आपको कर सकते हैं, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब करके जाएगा, अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा रादे रादे,